Hello everyone, welcome to our YouTube channel. तो आज हम देखने वाले हैं एलिजिबिलिटी ऑफ निमसेट। निमसेट के लिए जो है आप एलिजिबल हो कि नहीं हो, उसके लिए एजुकेशनल रिक्वायरमेंट क्या होती है, परसेंटेज रिक्वायरमेंट क्या होती है या एज रिक्वायरमेंट क्या होती है, ये सब आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। फुली डिटेल्स में बात करेंगे हम लोग आज इस वीडियो में। तो अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलो आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं यहाँ से। यहाँ पे सबसे पहले आप देख पाओगे कि दिया गया है निमसेट एजुकेशनल रिक्वायरमेंट। तो एजुकेशनल रिक्वायरमेंट के लिए फर्स्ट पॉइंट है यहाँ पे, the candidate must have passed the qualification exam and hold a B S C, B S C honours, B C A और B degree from an accredited university with mathematics और statistics as one of the disciplines, और candidate can apply for the Nimcet 2023 if they have a BE और BTech degree from an accredited university. तो यहाँ पे ये बोला गया है कि अगर आप बीएससी या बीएससी ऑनर्स या बीसीए या फिर आप यहाँ पे बीट कोई भी डिग्री अगर आपके पास है और वो एक्रिक्रिएटेड यूनिवर्सिटी से है और उसके साथ अगर आपका फाइनल ईयर, फाइनल ईयर में मान के चलो आप ग्रेजुएशन में हो और आपका एक सब्जेक्ट मैथमेटिक्स या स्टेटिक्स होनी चाहिए तो आप एलिजिबल हो गए उसके लिए। अदरवाइज़ अगर आपके पास बीई का या बीटेक इन दोनों में से कोई भी डिग्री है तो भी आप एलिजिबल हो निमसेट के लिए। और दूसरा पॉइंट यहाँ पे बोला गया है, the candidate who will be sitting in the examination can apply. The qualification exam degree must be submitted by such candidate at the time of counselling. अगर आप फाइनल ईयर के स्टूडेंट हो, मान के चलो आप ग्रेजुएशन कर रहे हो और फाइनल ईयर में हो, तो भी आप अप्लाई कर सकते हो, आप एग्ज़ाम दे सकते हो। लेकिन अगर आप पास हो गए एग्ज़ाम में तो काउंसलिंग के टाइम जो है, काउंसलिंग के टाइम आपको अपना सारा डॉक्यूमेंट वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा, जैसे मार्कशीट हो गया, टीसी हो गया, सीएलसी हो गया, ये सब जो भी होता है वो आपको वहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा। और तीसरा यहाँ पे पॉइंट बोला गया है, the candidate from open institute who can successfully completed BSc, BSc honours, BCA और BTech programme are eligible to apply. यहाँ पे देखो, अगर आप यू, लेकिन इसके लिए एक क्राइटेरिया है कि यूजीसी, एआईसीटीई और डिस्टेंस एजुकेशनल काउंसलिंग डीईसी जो होता है उससे ऑथराइज्ड होना चाहिए आपका प्रोग्राम, उससे ऑथराइज्ड आपका प्रोग्राम यहाँ पे होना चाहिए, तब आप एलिजिबल हो निमसेट के लिए। और अगर आप फाइनल ईयर में हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर मान के चलो आप कॉमर्स बैकग्राउंड से हो और आपका एक सब्जेक्ट मैथमेटिक्स या स्टेटिक्स आपका ग्रेजुएशन में है या नहीं तो एलेवेंथ ट्वेल्थ में भी मैथमेटिक्स अदर अदरवाइज स्टेटिक्स है तो आप एलिजिबल होते हो। तो अब हम देखने वाले हैं निमसेट क्वालिफाइंग मार्क्स क्राइटेरिया। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, फर्स्ट पॉइंट है candidate must receive at least sixty percentage of their total marks और six point five C G P A on a scale of ten point to pass the NIMCET qualifying test. और सेकेंड पॉइंट है यहाँ पे the requirement minimum grade for S C S T applicant should be fifty five percentage और a C G P A of six point zero on a scale of ten. तो यहाँ पे बोला गया है अगर आप ओपन कैटेगरी से हो या ओ बी सी से हो, ये दोनों के लिए है, तो आपका ग्रेजुएशन में सिक्सटी परसेंटेज मार्क्स होनी चाहिए अगर परसेंटेज में काउंटेड है तो, नहीं तो सिक्स पॉइंट फाइव सी जी पी ए होना चाहिए अगर सी जी पी ए में काउंट हो रहा है आपका टोटल मार्क्स तो। और अगर आप एस सी एस टी से बिलोंग करते हो तो ही यहाँ पे आप फाइव परसेंटेज का जो है वो कंसेशन मिलता है, तो यहाँ पे फिफ्टी फाइव परसेंटेज रहना चाहिए और नहीं तो six point zero C G P A होना चाहिए। और ज, और बात करते हैं आगे हम लोग एज के बारे में, चेक एज के बारे में। तो एज नो लिमिट है, अगर आप चार साल ड्रॉपर भी हो, पाँच साल ड्रॉपर भी हो तो भी आप एग्ज़ाम दे सकते हो, आप एग्ज़ाम के लिए एलिजिबल हो। एज यहाँ पे कुछ भी मेंशन नहीं रहता है। अगर आप पाँच साल का भी आपका गैप है तो भी आप दे सकते हो, अगर एक साल का है तो भी दे सकते हो, दो साल का है तो भी दे सकते हो। और यहाँ पे जहाँ जहाँ तक मार्क्स की बात हुई तो मार्क्स जो है वो सिक्सटी परसेंटेज चाहिए और सी जी पी ए में सिक्स पॉइंट फाइव चाहिए open and O B C category के लिए, एंड एस सी एस टी के लिए फिफ्टी फाइव परसेंटेज चाहिए और सी जी पी ए में सिक्स पॉइंट ज़ीरो परसेंटेज चाहिए, जो यहाँ आप देख पाओगे। तो यही था एलिजिबिलिटी फॉर द निमसेट। अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना। निमसेट का क्लासेस भी यहाँ धीरे धीरे स्टार्ट होने वाला है, हम लोग बहुत जल्द स्टार्ट करेंगे क्लासेस, मैथमेटिक्स का भी, रीजनिंग का भी और कंप्यूटर साइंस का भी बहुत जल्द यहाँ पे स्टार्ट होने वाला है। अगर आप चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। And thank you for watching the video.